हाय दोस्तों, आवाज़ से तो आपको पता चल ही रहा होगा कि पहले से थोड़ा इम्प्रूव हुआ है, लेकिन अभी भी जो है मेरे को बोलने में थोड़ी बहुत परेशानी हो रही है। फिर भी आज मैंने कुछ केसेस देखा, क्लिनिक अटेंड किया, बहुत सारे पेशेंट आए, देखा, जितना हो सका मैंने अपने तरफ से उनको दूर करने का कोशिश किया, उनके प्रॉब्लम को। आज इसीलिए सोचा कि थोड़ा एक कुछ रोचक जानकारी आपको दे दूं कि अभी तो उस मूड में हूँ नहीं कि आपको किसी एक मेडिकल टॉपिक के बारे में बताऊं, बट आज एक फनी सा क्वेश्चन किसी पेशेंट के अटेंडेंट ने मेरे से पूछ दिया कि सर आप कितना कमाते हो, आपकी सैलरी क्या है। तो क्वेश्चन तो अच्छा था, हर कोई जानता है शायद कि doctor है तो बहुत कमाता होगा, ये करता होगा, वो करता होगा। तो उसने पहली बार पूछा तो हमने मुस्कुरा के जवाब कुछ नहीं दिया, बस सर ही लाया। सेकेंड टाइम फिर उसने पूछा कि सर बताओ आप। तो मैंने कहा कि देखिए कमोबेश हर कोई जो है पीक पे तो नहीं जाता है, लेकिन हाँ कोई भी doctor ऐसा भी नहीं है कि इतना तो ज़रूर कमा लेता है कि उनका रोटी दाल जो है अच्छे से चल जाए। और दूसरा चीज़ जो इम्पोर्टेंट चीज़ जो doctor kamata hai वो शायद ही कोई अपने प्रोफेशन में कमा पाता होगा कि जब हम बच्चे का लाइफ सेव करते हैं और उस वक्त पेरेंट्स जो हम लोग को दुआ देते हैं, उस वक्त उनके मम्मी पापा जो हम लोग को आशीर्वाद देते हैं, शायद वो चीज़ को कोई कितना भी कुछ कर ले ना कमा पाएगा। तो मैंने भी बहुत ही अच्छे से स्माइल करके उनको यही बात बताया कि मैं जो कमा लेता हूँ शायद ही दुनिया का कोई शख्स कमा पाएगा doctor प्रोफेशन छोड़ के। तो पूछा कैसे, तो मैंने उनको यही बताया कि अगर कोई बच्चा जैसे सीरियस आया, हमने समय पे अटेंड किया, समय पे सब कुछ दिया, तो उनके बच्चे की जान बच जाती है। और कोई भी doctor नहीं चाहता है कि किसी का भी बच्चा ख़राब हो, वो अपने तरफ से बेस्ट देता है। और हम भी जब भी जहाँ भी ड्यूटी करें, चाहे वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल में हो, चाहे प्राइवेट में हो, चाहे जहाँ भी मैंने ड्यूटी किया है कॉरपोरेट हॉस्पिटल में, तो मैं हंड्रेड परसेंट देता हूँ कि नहीं, अगर कोई बच्चा आया है, अगर कोई पेरेंट्स आए हैं तो बच्चे की जान बचनी चाहिए। लेकिन कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि हम लोग के हाथ में भी कुछ नहीं रहता है, हम लोग ट्राई करते हैं लेकिन बच्चे की जान नहीं बचती है। लेकिन हाँ, जब बच्चे की जान बच जाती है तो उनके मम्मी पापा, उनके घर वाले आशीर्वाद दे के जाते हैं कि हमारी भी उम्र आपको लग जाए, आप बहुत आगे बढ़ोगे। तो मैंने उनको यही कहा कि मेरी जो आमदनी है यही है, अगर कोई आके हमें आशीर्वाद देता है तो इससे बड़ी हमारी पूंजी, इससे बड़ी हमारी आमदनी कुछ नहीं है। और बाकी में दोस्तें कोई कितना भी पैसा कमा ले, ये जो पूंजी है, ये जो आमदनी है, इसके आगे सब कुछ फीका है। और मैं भी सभी लोगों से यही कहूँगा कि आप जिस फील्ड में भी हो, जहाँ भी हो, अपने तरीके से आप किसी का भी आप जो है ना, गरीब तबका लोग हो या जो भी नीडी लोग हो, आप उनका जो है हेल्प कर सकते हो। ये कोई ज़रूरी नहीं है कि doctor ही कर सकता है। आप जिस भी प्रोफेशन में हो, आप जो है अपने से जो भी लोग हैं, जो नीडी लोग हैं, जिनको समय पे ज़रूरत है, जिनको समय पे हॉस्पिटल पहुंचना हो, समय पे कहीं जाना हो, तो आप जो है उनको हेल्प करके समय पे किसी चीज़ की ज़रूरत हो, आप उनको हेल्प कर दोगे तो वो चीज़ जो है उनके लिए हमेशा आपको लोग दुआ ही देंगे। और सबों ने किसी ने सही कहा है कि दुआ कम दुआ कमाना सबके बस की बात नहीं है। दुआ वही कमा सकता है जो दिल से राजा हो। और मैं आज इतना ही बोलूँगा, ज़्यादा बोल नहीं सकता हूँ क्योंकि मेरा गला बजा हुआ है। धन्यवाद।